जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से आप पुराणों से संबंधित रहस्यमय ज्ञान सुन रहे हैं। पुराने जमाने में जो हमारी परंपरा थी, संस्कार थी, संस्कृति थे, रीति रिवाज थे, ये मान्यता थे कि कोई भी स्त्री जब मासिक धर्म से हो जाती थी, वह अशुद्ध अवस्था में हो जाती थी या कह लें रजस्वला से हो जाती थी, तो ऐसी स्त्री को बहुत सारे प्रतिबंधों के साथ में घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाता था। परंतु आजकल आधुनिकता, पाश्चात्य संस्कृति के रंग में डूबने की वजह से हमारे घर की माता बहनें ये रजस्वला अवस्था को अशुद्धता नहीं मानती है और उसकी वजह से उन्हें तरह-तरह की बीमारियां होती हैं। पुराने ज़माने में बीमारियां नहीं हुआ करती थी, उसके पीछे कारण ही केवल यही था कि वहाँ पर उस समय पे ये सब चीज़ें मेंटेन हुआ करती थी। पर आजकल घर छोटे हो गए हैं, जाइंट जो पहले परिवार में रहते थे, संयुक्त हिंदू परिवार में रहते थे, वह सब टूट चुके हैं, अलग-अलग जाकर के रहते हैं, सर्विस करते हैं, महिलाएं भी सर्विस करती है, वो छुट्टी नहीं ले सकती है। तो इसकी वजह से उनके ऊपर ऊपरी बाधा, तंत्र बाधा, काला जादू, प्रेत, चुड़ैल, डाकन, जिन, जिन्नात, ऐसी चीज़ें लगती है और उसकी वजह से तलाक तक हो जाते हैं। पति के ऊपर इल्ज़ाम लगा देती है। सिर्फ अशुद्धता में घर से बाहर निकलने पर प्रेतों का साया लगने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है और अशुद्धता में भोजन बना करके खिलाने पर भी मानसिक पागलपन होने की संभावना होती है, लवेरिया हो जाता है। और कई बार तो ऐसा भी होता है कि किसी एक पति को देखने के बाद में उनके मन में क्रोध की उत्पत्ति होने लगती है। अब चूंकि गंदा खाना तो स्त्री ने ही खिलाया है, अशुद्ध अवस्था में यदि कोई भोजन बनाओगे तो वह अशुद्ध ही होगा और अशुद्ध भोजन करने पर खून भी अशुद्ध बनेगा, मांस भी अशुद्ध बनेगा, सोचने की शक्ति भी अशुद्ध होगी। तो निश्चित तौर से घर के अंदर क्लेश, दुख, अशांति अवश्य होगी और फिर पूरा परिवार डिस्टर्ब होता है, सिर्फ गलती स्त्री की वजह से।
और बहुत से पुरुष भी नहीं मानते हैं, वह भी जानबूझ करके काम करवाते हैं, तो उनको भी कष्ट भुगतना पड़ता है, यानी कि वह ऋणी हो जाते हैं। कहीं न कहीं पे उनका पैसा डूब जाता है, कहीं न कहीं कोई पैसा उनसे उधार ले जाता है तो वह वापस नहीं देता है। इन सब के पीछे एक ही कारण होता है कि आज के ज़माने में मासिक धर्म रजस्वला के नियम जो होते थे, अशुद्धता के नियम होते थे, उनका पालन नहीं करने की वजह से बीमारियां आती है और बीमारियां आने से धन खर्च होता है और मनुष्य ऋणी हो जाता है। पितृदोष भी लगता है, ऋषि दोष लगता है। इसके लिए ऋषि पंचमी का व्रत उपवास किया जाता है। और जो महिला मेरी आवाज़ सुन रही है, मुझे किसी की आत्मा दुखाने का शौक नहीं है, ये सत्य बात है। आप चाहें तो पुराणों को उठा के पढ़ो, शास्त्रों को पढ़ो, या फिर आपके पास ये मोबाइल दिया गया, इसमें सर्च करो कि रजस्वला के क्या नियम हैं और किन नियमों का पालन करना चाहिए। और जो नहीं करती है निश्चित तौर से कष्ट के भागी बनती है, खुद भी कष्ट उठाती है और पति को और बच्चों को भी कष्ट में धकेल देती है। मानो या न मानो, यह पूर्णतः सत्य है। अशुद्ध अवस्था में दान नहीं देना चाहिए, अशुद्ध अवस्था में पूजन नहीं करना चाहिए, अशुद्ध अवस्था में भोजन नहीं बनाना चाहिए, अशुद्ध अवस्था में झाड़ू के भी हाथ नहीं लगाना चाहिए और अशुद्ध अवस्था में कपड़े भी नहीं धोना चाहिए, अशुद्ध अवस्था में किसी भी पीपल के वृक्ष के नीचे से भी नहीं गुजरना चाहिए, अशुद्ध अवस्था में तिराहे चौराहे पर भी ज़्यादा देर खड़ा नहीं रहना चाहिए और अशुद्ध अवस्था में शव को हाथ नहीं लगाना चाहिए, अशुद्ध अवस्था में जिसके यहाँ मृत्यु हो गई है उसके घर पे भी नहीं जाना चाहिए, अन्यथा प्रेत अवश्य लगता ही लगता है। जय माता दी। यदि जिंदगी को शांति से आनंद के साथ गुजारना चाहते हो तो मासिक धर्म रजस्वला अवस्था के जो नियम है, जो संस्कार है, जो परंपरा है, जो परिपाटी है, उनका पालन करना प्रारंभ करें, अन्यथा आपके घर के अंदर अशांति अवश्य होगी, क्लेश अवश्य होगा, बच्चों को तरह तरह की बीमारियां लग जाएगी, खुद को भी तरह तरह की बीमारियां लग जाएगी और अंततः कष्ट भोगते हुए मृत्यु हो जाएगी और पाप लगेगा, उसका फल अगले जन्म में काटना पड़ेगा। क्योंकि ऐसा नियम है, संसार का नियम है कि जो हम पिछले जन्म में कर्म करके आए हैं वो इस जन्म में काटते हैं और इस जन्म में जो कर्म कर रहे हैं वो अगले जन्म में काटते हैं। तो ये पाप कर्म हर महीने यदि करती रही तो मान करके चलो न जाने कितनी यातनाओं से अगले जन्म में गुजरना पड़ेगा। जय माता दी।